नमस्ते भाइयों, मैं Brahamdatt legal help solution and associate से। जैसा कि कल मेरी आपसे वीडियो के मार्फत कुछ तथ्य साझा हुए थे, जिसमें मैंने बोला था कि हम अगले वीडियो में अपनी बात कहेंगे कि domestic violence एक्ट में सेक्शन बारह के तहत में जो प्रार्थना पत्र दिया जाता है, उसमें समनिंग कैसे होती है और डीपीओ की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है और उसको डीपीओ को स्पेसिफाई कहाँ किया गया है, आप किस तरीके से मूव कर सकते हैं। इससे पहले मैं आपसे सबसे कहना चाहता हूँ कि ये जो हमारा जो वीडियो है, अगर आपको फ़ायदा लेना है हमसे लीगल टर्म्स में, अगर आपको कुछ राहत महसूस करनी है तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके केस में आपके लिए इम्पोर्टेंस रखती हैं। और ये जो मेरा जो चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे बढ़ाएँ, ताकि और लोगों को भी जानकारी मिल पाए। तो हम अपनी बात करते हैं domestic violence एक्ट 2005 के बारे में कि इसमें किस तरीके से डीपीओ को परिभाषित किया गया है। तो हम आपको बताते हैं अपने मार्फत कि जो domestic violence एक्ट है उसमें डीपीओ को परिभाषित किया गया है, डीपीओ को उसमें परिभाषित किया गया है और डीपीओ रिपोर्ट कंपलसरी रहती है। प्रोविज़न ऑफ एक्ट ये कहता है कि जब भी कोई घरेलू हिंसा कहीं कारित हुई है तो उस कंप्लेनेंट की ये जिम्मेदारी बनती है कि शिकायत संबंधित डिस्ट्रिक्ट के डिस्ट्रिक्ट प्रोविशन ऑफिसर को दी जाए। उनकी ये जिम्मेदारी बनती है कि वो उस पर जांच करे। जांच करने के बाद में यदि कोई सिम्टम्स ऐसे पाए जाते हैं तो वो डायरेक्ट मजिस्ट्रेट को अप्रोच करे। जैसा कि आपने देखा कि जब एग्जाम्पल के लिए आपको हम बताते हैं कि जब हम लोग कोई अपराध होता है तो हम लोग थाने में जाते हैं। जब थाने से हमारा जब कोई मुकदमा पंजीकृत नहीं होता है तो हम फिर कोर्ट की तरफ एक सौ छप्पन तीन सी आर पी सी की तरह जाते हैं, फिर वहाँ से थाने से रिपोर्ट तलब की जाती है। उसी तरीके का ये प्रोसीजर है। तो यहाँ पे सबसे पहली बात यह है <clears throat> sorry सबसे पहली बात यह है जो कंप्लेनेंट जो है उसको सूचना डीपीओ को देनी होती है, लेकिन यहाँ पे महिलाएं क्या करती हैं, वो डीपीओ को सूचना नहीं देती हैं, वो डायरेक्ट सेक्शन बारह domestic violence एक्ट 2005 के तहत में एप्लीकेशन मूव कर देती हैं कोर्ट में।
जब कोर्ट में जब एप्लीकेशन मूव कर देती है तो ये कोर्ट की एक ज़िम्मेदारी बन जाती है कि इस पे कॉग्निजेंस कैसे लिया जाए। इसलिए वो सबसे पहले उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि आखिर में कोई इंसिडेंट अगर कारित हुआ है तो उसको स्पेसिफाई कैसे किया जाए कि हाँ इंसिडेंट हुआ है, इसलिए वो डीपीओ रिपोर्ट तलब करने का आदेश पारित करते हैं। उसमें बाकायदा जांच होती है और डीपीओ की ये ज़िम्मेदारी बनती है कि जिस जगह पे इंसिडेंट हुआ है, जैसे सपोज कि एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में और दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाके एप्लीकेशन दी गई है, तो डीपीओ की जिम्मेदारी बनती है कि जहां उसका जुरिडिक्शन बन रहा है वहां पे वो एप्लीकेशन को फॉरवर्ड करे, वहां पे इन्वेस्टिगेशन हो, बाकायदा रिपोर्ट अपनी मजिस्ट्रेट को दे। आपने बहुत सारे मामलों में देखे होंगे कि domestic violence सेक्शन 12 का जब मुकदमा दायर होता है तो मुकदमा दायर होने के तुरंत उपरांत डीपीओ रिपोर्ट तलब की जाती है ऑर्डर शीट पे, और एक तरफ domestic violence एक्ट 13 ए के तहत में आपको सम्मनिंग कर दी जाती है, जबकि प्रोसीजर नहीं है। प्रोसीजर ये है कि सबसे पहले डीपीओ रिपोर्ट तलब की जाएगी, डीपीओ रिपोर्ट जब पत्रावली में शामिल हो जाएगी, शामिल होने के बाद में मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस लेने के बाद में आपको सम्मन करेंगे। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो वहाँ पे मजिस्ट्रेट भी कंटेम्प्ट हो सकते हैं, अगर आप सही से कार्रवाई करेंगे तो। तो यहाँ पे क्या करते हैं, जो डीपीओ है, डीपीओ अपनी जिम्मेदारी को निभाने के लिए एक फॉर्मेट में डीपीओ रिपोर्ट बना के तैयार कर देते हैं, उसी पे कॉग्निजेंस ले लिया जाता है, पूरा मुकदमा उसी पे चलता है। जैसे कि एक सौ छप्पन तीन में जब हम लोग कोई परिवार मुकदमा दाखिल करते हैं तो वो थाने से रिपोर्ट मांगते हैं और उसमें सिर्फ केवल ये होना चाहिए कि नहीं साहब यहाँ पे मुकदमा दर्ज नहीं है, इतनी रिपोर्ट जानी चाहिए। उसी तरीके से डीपीओ रिपोर्ट यहाँ पे काम करती है कि जब सेक्शन 12 के तहत में डायरेक्ट मुकदमा जब कोर्ट में चला गया, डायरेक्ट मुकदमा जब कोर्ट में चला गया तो मजिस्ट्रेट की जिम्मेदारी बनती है कि डिस्ट्रिक्ट प्रोबेशन ऑफिसर जो डिस्ट्रिक्ट के हैं उनसे रिपोर्ट तलब की जाए। कहीं ऐसा तो नहीं है कि वहाँ पे भी मामला लंबित चल रहा हो और कोर्ट में भी चल रहा हो, दो दो जगह चल जाए, इस वजह से ये रिपोर्ट तलब की जाती है। लेकिन यहाँ पे प्रोविज़न ऑफ एक्ट का वायलेशन किया जाता है अगर सही मायने में अगर पूछा जाए, और क्योंकि सबसे पहले जो कंप्लेनेंट है, शिकायत करता है, उसकी जिम्मेदारी बनती है कि डीपीओ को शिकायत दें, डीपीओ उस पर जांच करे और यदि कोई इंसिडेंट पाया जाता है तो वो इंसिडेंट को संबंधित मजिस्ट्रेट की कोर्ट में भेजें। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता है। domestic violence एक्ट में डीपीओ के रिगार्डिंग साफ तरीके से गाइडलाइंस दी गई हैं, साफ तरीके से बताया गया है कि किस तरीके से आपको जांच करनी है, किस तरीके से आपको लोकल जुडिक्शन की जो पीएस है, थाना है, उससे आपको हेल्प लेनी है, किस तरीके से आपको रिपोर्ट तलब करनी है, किस तरीके से आपको विटनेस लेने हैं, ये सारी चीज़ें उसमें आती हैं। अभी हाल ही में एक रूलिंग भी आई थी, उसमें बोला गया था कि domestic violence एक्ट के तहत ना बिना रिपोर्ट, बिना जांच बिना पड़ोसियों के गवाहों के आप प्रतिवादियों को तलब नहीं कर सकते। तो ये चीज़ें इसमें खामियां हैं। खामियां सबसे पहले लड़की यहीं पे वॉयलेशन कर देती है एक्ट का कि उसने कोई शिकायत नहीं दी होती है, उसको शिकायत देनी होती है और देनी चाहिए। डायरेक्ट मुकदमा अगर सेक्शन 12 के तहत में यदि कोर्ट में दाखिल हो जाता है तो जस्ट एक फॉर्मेलिटी बन जाती है कि डीपीओ रिपोर्ट तलब करें, और ये कंपलसरी है जैसा कि एक्ट ऑफ प्रोविज़न में कहा गया है। आगे हम आपको बताएंगे कि इसमें डीपीओ रिपोर्ट में कौन-कौन से किस तरीके से जांच की जा सकती है, किस तरीके से डीपीओ रिपोर्ट को हम चैलेंज करेंगे, किस तरीके से हम उन सम्मनिंग को चैलेंज करेंगे। अगर डीपीओ रिपोर्ट नहीं आई है और हमें सम्मनिंग कर दी गई है तो हम किस तरीके से वो डीपीओ रिपोर्ट को चैलेंज करेंगे, वो किस तरीके से हम the the contempt of court का मामला भी दर्ज कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे प्रोसीजर हैं, हम आपको आगे बताएंगे। इसलिए हमारे वीडियो को आगे देखते रहिए और हम लोग सब लोग इसी मुहिम में जुड़े हुए हैं कि किसी भी तरीके से आप तक राहत पहुंचाई जाए, हमारी वीडियो के मार्फत पहुंचाई जाए। बहुत से अधिवक्ता भाई हमारे साथ में काम कर रहे हैं। अधिक जानकारी के लिए कि किस तरीके से आपको डॉक्यूमेंटेशन करना है, मेन चीज़ ये है कि जितनी अच्छी आपकी ड्राफ्टिंग होगी, जितना अच्छा आपका डब्ल्यू एस रिटन स्टेटमेंट होगा, उतनी अच्छी तरीके से आप अपनी बात कह सकते हैं। तो हमारा यहाँ पे कहने का मतलब ये है, अगर आपको किसी भी तरीके की कोई अगर आवश्यकता है तो आप सशुल्क हमारे व्हाट्सअप नंबर जो नीचे डिस्प्ले हो रहा है उस पर आप आ सकते हैं, उस पर अपनी बात कह सकते हैं। हम आपकी मदद करेंगे, पूरी तरीके से मदद करेंगे और जहाँ जहाँ पॉसिबिलिटी होगी वहाँ पे हम आपको गाइड करते रहेंगे कि किस तरीके से आपको करना। आने वाले आगे वाले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि domestic violence एक्ट में जांच किस तरीके से की जाती है और जांच का वायलेशन किस तरीके से किया जाता है, गलत तरीके से रिपोर्ट कोर्ट में कैसे प्रेषित की जाती है, उस पर पूरा मुकदमे में सब लोगों को तलब कैसे किया जाता है। एक्ट का वायलेशन तो वहीं पे हो जाता है जैसे ही सेक्शन 12 के तहत में मुकदमा दाखिल किया जाता है, क्योंकि इसमें प्रोविज़न में ये चीज़ है कि नहीं, domestic violence की यदि कोई इंसिडेंट हो रहा है ना, तो वो सबसे पहले आपको डीपीओ को एक शिकायत देनी होगी। क्या आपकी पत्रावली में जो आपके खिलाफ सेक्शन 12 का मुकदमा चल रहा है उसमें कोई डीपीओ को दी हुई शिकायत लगी है? नहीं लगी है। अगर शिकायत नहीं लगी है तो वो मुकदमा स्टैंडेबल नहीं है, स्टेबल नहीं है। बाकी हम आगे बताते रहेंगे, हमारे वीडियो को देखते रहिए और जो हमारा चैनल है इसको सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि किसी को भी ज़रा सी चूक से कोई गलती नहीं हो जाए, इसलिए हमारा पूरा प्रयास है, हमारी कोशिश है कि इस मुहिम को आगे बढ़ाया जाए और हम सब मिलकर एक दूसरे की मदद करें। बाकी आगे वीडियो में धन्यवाद।